मेष राशि के दोस्तों, स्वागत और अभिनंदन है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। मैं हूं आचार्य के तिवारी। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे आपका व्यक्तित्व कैसा होता है, आपके लिए कौन सा रंग भाग्यशाली होता है, कौन सा रत्न आपके लिए भाग्यशाली होता है, आपके इष्ट देव कौन है, कौन सा वर्ष आपके लिए भाग्यशाली साबित होता है। यह सारी बातें आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो को अभी से लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। हम आपको ऐसे ही जानकारी इसी चैनल पर लेकर आते रहेंगे। दोस्तों, सभी बारह राशियां अपने आप में कुछ खास होती हैं। ज्योतिष की बात करें तो सभी बारह राशियों का स्वभाव अलग-अलग होता है और सभी एक दूसरे की तुलना में अपनी एक अलग पहचान रखती हैं। ये विशेषताएं उनके ग्रह के स्वामी, लग्न में मौजूद ग्रह, उस पर पड़ने वाली दृष्टि, नक्षत्र और ग्रहों के बल पर निर्भर करता है। यही वजह है कि एक ही राशि के लाखों लोगों के स्वभाव में कुछ न कुछ अंतर अवश्य पाया जाता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार मेष राशि के जातकों में नेतृत्व क्षमता गजब की होती है। दरअसल मेष राशि का स्वामी ग्रह मंगल देव है, जो कि साहस और पराक्रम के देवता माने गए हैं। आमतौर पर इस राशि के लोग स्पष्टवादी और निडर स्वभाव के होते हैं। ऐसे में आइए जानते हैं मेष राशि के जातकों की खूबी और उनकी खामियों के बारे में। मेष राशि के लोगों में नेतृत्व का गुण जन्मजात होता है। यह लोग हमेशा पहल करने को तैयार रहते हैं। इस राशि के जातकों के व्यक्तित्व की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता उनका निर्भीक होना है। यह लोग दूसरों का आदेश मानना पसंद नहीं करते और ना ही किसी के सामने आसानी से झुकते हैं। यही वजह है कि इनका व्यवहार कभी-कभी आक्रामक भी हो जाता है, लेकिन यह लोग आसानी से मान भी जाते हैं। अपने स्वभाव के कारण यह किसी भी बहस या झगड़े के शिकार हो जाते हैं। इस लग्न के लोग काफ़ी जिद्दी होते हैं और अचानक क्रोधित भी हो जाते हैं। आवेग में आ जाने के कारण इन्हें कुछ गंभीर परेशानियों का सामना भी करना पड़ता है। ज्योतिष के अनुसार मेष राशि के जातक बहुमुखी प्रतिभा के धनी होते हैं। ये लोग हमेशा ऊर्जावान और जिंदा दिल इंसान होते हैं। अपनी बहुमुखी प्रतिभा की वजह से ये लोग हर किसी के दिल पर राज करते हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार मेष राशि वाले लोग खतरों से कभी नहीं डरते। ये लोग साहसी और चुनौतियों का सामना करने वाले होते हैं। इनके सामने परिस्थितियां कितनी भी कठिन क्यों न हो, इन्हें डर नहीं लगता, बल्कि ये हर परिस्थितियों का डट कर सामना भी करते हैं। ज्योतिष गणना के अनुसार मेष राशि के लोग स्वभाव से स्वतंत्र होते हैं। ये लोग अपने बारे में कोई भी निर्णय लेने में सक्षम होते हैं और अपने निर्णय को सबसे आगे समझते हैं। इस राशि के लोग आशावादी, मासूम एवं विश्वसनीय होते हैं। मेष लग्न इनको ऊर्जावान और ताकतवर बनाती है। ये लोग स्वभाव से स्वतंत्र होने के साथ साथ स्वतंत्र विचार के भी होते हैं। इस राशि के लोग आमतौर पर चतुर स्वभाव के और व्यवहार कुशल होते हैं। इनकी खासियत यह है कि ये बहुत जोशीले और जिद्दी स्वभाव वाले तथा अपमान बर्दाश्त नहीं करने वाले होते। इस राशि के लोग अच्छे मित्र और प्रेमी होते हैं। एक बार किसी के हो जाते हैं तो उसे अपना सब कुछ दे बैठते हैं। ये लोग कपड़े, फर्नीचर और पुस्तकालय आदि कार्यों में काफ़ी खासी रुचि रखते हैं। मेष राशि के लोग हर काम को साफ सुथरे ढंग से करना पसंद करते हैं और समय से करना पसंद करते हैं। अब आइए दोस्तों, इनकी कुछ खामियों के बारे में जानते हैं।
मेष राशि के जातक जिद्दी स्वभाव के होते हैं और आसानी से अपना स्टैंड नहीं छोड़ते। इस राशि के लोगों को गुस्सा बहुत जल्दी आता है, इस वजह से इनका किसी न किसी से विवाद चलता रहता है। ये लोग तब तक अपनी गलती नहीं मानते, इसलिए दाम्पत्य जीवन में परेशानी आती है। इन जातकों की आंखें कमजोर रहती हैं। इस राशि का प्रभाव मस्तिष्क पर रहने की वजह से इन लोगों को मानसिक शांति कम ही मिलती है। रिश्तों में मेष राशि निसंदेह मनोरंजक, हंसमुख एवं उदार प्रकृति के होते हैं, जिससे यह एक अच्छा मित्र, भागीदार और कर्मचारी बन सकते हैं। ये लोग मार्मिक संकेत भी दे सकते हैं। जब मेष राशि वाले प्यार में पड़ते हैं तो इनका तत्व काफी चमकता है। ये लोग निश्चित रूप से रिश्तों में अपनी भावनाओं को व्यक्त करने में संकोच नहीं करते और अपने डर की कमी के कारण वो परिणामों के बारे में भी ज़्यादा चिंता किए बिना बेहद भावुक और कामुक व्यक्ति साबित हो सकते हैं। अगर आप मेष राशि के बारे में ऊपर बताई गई बातों से परिचित नहीं हैं तो आपको यह बात जानकर हैरानी हो सकती है। वहीं ये प्रेम में होना मेष राशि वालों के लिए काफ़ी खूबसूरत एहसास होता है। मेष राशि के लोग छोटे-छोटे फैसलों में भी अकेलापन महसूस करते हैं तो उनकी दोस्ती को भी नुकसान हो सकता है। अपनी मित्रता के संबंध में वो अपने व्यक्तिवाद को बनाए रखने का विकल्प चुनते हैं। जो लोग अपने बंधनों में प्रयास करते हैं वो मेष राशि के जातकों को आकर्षित करते हैं। मेष राशि के साथ मित्र मित्रता के लिए सबसे अधिक संगत राशियां हैं वृश्चिक, मिथुन और वृषभ है। दूसरी ओर मीन और कुंभ राशि वाले जातक मेष राशि के लिए सबसे अधिक असंगत मित्र होते हैं। ऐसे लोगों से दोस्ती ना ही करें तो ही इनके लिए बेहतर रहेगा। मेष राशि के जातक काफी समर्पित होते हैं, हालांकि इनकी राय काफी मजबूत होती है। मेष राशि के लोगों के मन में किसी का सम्मान कम हो सकता है यदि उन्हें लगता है कि वह व्यक्ति उनके साथ अपमानजनक व्यवहार कर रहा है, जो उन्हें उचित नहीं लगता। साथ ही ये लोग अपने लिए अपने दोस्तों को भी छोड़ सकते हैं। अविश्वसनीय रूप से समर्पित होने के साथ साथ ये लोग अत्यधिक चंचल भी होते हैं। मेष राशि एक भावुक संकेत है, लेकिन इनका उत्साह हमेशा कायम रहता है। दोस्तों अब आइए जानते हैं आपके लिए कौन सा अंक सबसे ज्यादा भाग्यशाली साबित होता है। तो मेष राशि के जातकों के लिए नौ का अंक भाग्यशाली माना जाता है। नौ की श्रृंखला में नौ, अठारह, सत्ताईस, छत्तीस, पैंतालीस, चौवन, तिरसठ, बहत्तर ये आपके लिए बहुत ही शुभ अंक और शुभ संख्या मानी जाती है। अगर आप अपने लिए कोई भी अच्छा कार्य करने जा रहे हैं तो नौ, अठारह या सत्ताईस तारीख को करें तो आपको सफलता के ज़्यादा चांस मिलेंगे। अगर आपके शुभ रंगों की बात की जाए तो मेष राशि के जातकों का शुभ रंग लाल माना जाता है। लाल रंग अग्नि और जुनून का प्रतिनिधित्व करता है। यह रंग ऊर्जा, क्रिया और मुखरता से जुड़ा होता है। ये सभी गुण मेष राशि के अनुरूप पाए जाते हैं। तो आपके लिए भाग्यशाली रंग, सबसे अच्छा रंग लाल ही माना जाता है। अगर आप किसी कारणवश से लाल रंग का उपयोग ज़्यादा नहीं करते तो एक लाल रुमाल आप अपनी जेब में हमेशा के लिए रखें। आप उसे इस्तेमाल करें या ना करें, लेकिन एक लाल कलर का कपड़ा या रुमाल आप अपनी जेब में ज़रूर रखें, यह आपके लिए बहुत ही भाग्यशाली साबित होगा। मेष राशि का मंगल ग्रह से निकट का संबंध है, इस कारण मेष राशि के जातकों के लिए भाग्यशाली दिन मंगलवार होता है। आप अगर कोई भी नया काम या कोई अच्छा कार्य शुरू करना चाहते हैं तो उसका चुनाव आप मंगलवार के दिन करें, आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। साथ ही गुरुवार तथा रविवार का दिन भी आपके लिए बहुत ही शुभ और भाग्यशाली साबित होगा। खासकर रविवार आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अगर आपके शुभ रत्नों की बात की जाए तो आपके लिए सबसे शुभ और भाग्यशाली रत्न मूंगा साबित होता है। यह आप आंख मूंद कर पहन सकते हैं, आपको किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं होगी। मंगल का रत्न मूंगा आप हमेशा के लिए धारण करें। हमेशा के लिए मतलब होता है कि मूंगे की उम्र सिर्फ दो वर्ष की होती है। दो वर्ष के बाद आप उसे उतार दीजिए और दूसरा मूंगा आप धारण कर लीजिए, लेकिन आप मूंगा हमेशा के लिए अपने हाथ में पहने रहें। इसके साथ ही आपके लिए दूसरा रत्न माणिक्य बनता है। यह सूर्य का रत्न है। यह आपके पंचम भाव के स्वामी बनते हैं। तो आपके संतान और आपकी शिक्षा के लिए और आपके प्रेम संबंधों के लिए माणिक आपके लिए सबसे शुभ रत्न साबित होगा। वहीं आपके भाग्य को जगाने के लिए, भाग्योदय करवाने के लिए आपके लिए पुखराज सबसे बेहतर रत्न बनता है। तो इन तीनों रत्नों का चुनाव आप अपने जीवन में कर सकते हैं, लेकिन मूंगा आपको हमेशा के लिए धारण करना चाहिए। यह आपके लिए भाग्यशाली रत्न साबित होगा। दोस्तों, अब आइए जानते हैं कि मेष राशि का भाग्योदय किस वर्ष होता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार मेष राशि के जातकों का भाग्योदय उनके जीवन के सोलहवें वर्ष में, बाईसवें वर्ष में, अट्ठाईसवें वर्ष, बत्तीसवें वर्ष और छत्तीस वर्ष की आयु में होता है। इन वर्षों के दौरान इनके हर कार्य सफल होते हैं, इनकी आर्थिक स्थिति और भी बेहतर होती जाती है। अगर आपके इष्ट देव की बात करें तो आपके पंचम भाव के स्वामी सूर्यदेव बनते हैं, इसलिए सबसे पहले इष्ट देव तो आपके सूर्यदेव बनते हैं। उसके साथ ही आप भगवान राम या भगवान विष्णु की भी उपासना कर सकते हैं, यानी सूर्य वंशी या सूर्य से संबंध रखने वाले जो भगवान हैं उनकी उपासना आपके लिए सबसे बेहतर रहेगी। तो आप अपने इष्ट का चुनाव इस प्रकार से कर सकते हैं। यह आपके लिए भाग्यशाली देवता साबित होंगे। इनकी पूजा उपासना आपके लिए जीवन में प्रगति देने वाली साबित होगी। तो मेष राशि के दोस्तों, ये था आप लोगों के जीवन के बारे में कुछ खास बातें। आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें। चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं। जय श्री राम।